तो दोस्तों आज का हमारा शेयर है Sarda Energy और इसमें किस तरीके से मैंने प्रॉफिट लिया था और कैसी इसमें जर्नी रही है इसके बारे में मैंने पूरा डिटेल में वीडियो बनाया है, तो वीडियो एंड तक देखो और वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you
Friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले Sarda Energy Minerals Ltd के बारे में। इसके कुछ प्रोडक्ट्स और सर्विसेज देख लेते हैं कि क्या कंपनी का बिजनेस क्या है, कैसा है। तो थोड़ा बहुत प्रोफाइल मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये कंपनी का प्रोफाइल देख लो, Sarda Energy and Minerals Ltd ये incorporated in 1973 in the flagship of the company of Sarda group, listed on BSE NSE दोनों पर ये लिस्टेड है। और प्रमोटर की होल्डिंग 72.5, अ, ये कंपनी में होल्डिंग अच्छी खासी है, बड़ी है, ठीक है। Vertically integrated producer of steel and captive iron ore, manufacturer of exporter, manufacturer and exporter of niche grade manganese base ferro alloy और self sufficient captive, captive power from waste heat and coal interests in hydro power projects through SPVs, a 2-star export house recognized by the Ministry of Commerce and the Industry, Government of India. ठीक है, तो ये कंपनी इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी करती है, मैन्युफैक्चर भी करती है और सबसे अच्छा मतलब यहाँ पर ये कंपनी में क्या है कि कंपनी प्रोड्यूस स्टील प्रोड्यूस भी करती है, ठीक है। और मैग्नीज बेस्ड जो फेरो है एलॉय, ये भी वो एक्सपोर्ट करती है, ठीक है। और S C M L is the one of the lowest cost producer है स्टील के अंदर। तो स्टील में स्पॉन्ज, आयरन और ये बिलेट्स, फेरो एलॉयज और mining power and pellet iron और wire rod mill, eco bricks, ये सारी चीज़ें ये बनाता है, ठीक है। और लोवेस्ट कॉस्ट पे बनाता है। देखो ये कंपनी में आप अगर इन्वेस्ट करते हो तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि कंपनी क्या करती क्या है, ठीक है। अगर कंपनी क्या कर रही है वही नहीं पता तो आप, अ, इन्वेस्ट करके तो क्या करोगे, ठीक है। या जस्ट ये ट्रेडिंग के हिसाब से करोगे तो फिर आपको कुछ लेना देना ही नहीं कंपनी से, क्या है, सिर्फ चार्ट देख लो और थोड़ा पैसा लगाओ और निकल जाओ, यही होता है। लेकिन अगर इन्वेस्ट करना है तो ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती है। और ये one of the largest manufacturer है, ठीक है। लार्जेस्ट मतलब बहुत बड़ी कंपनी है मैन्युफैक्चर करने में एंड एक्सपोर्ट करने में ferro alloys in India. Headquarter इसका रायपुर छत्तीसगढ़ में है। The company merge Chhattisgarh electricity company के साथ ये मर्ज है विद द इटसेल्फ 2007 से, with vision becoming a leading energy mineral company बनना है इनको। तो इनका ये मेन बिजनेस है, ठीक है।
तो यहाँ पर कंपनी के बारे में मैंने डिटेल थोड़ी दे दी है, तो अभी मैं इसका फाइनेंशियल दिखाऊंगा और बाकी इसके शेयर के बारे में एनालाइज करूंगा। तो वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी मत करना। और ये बता दूं कि ये चा-, ये चैनल पे मोस्ट ऑफ जो भी शेयर्स मैं बताता हूँ वो मेरे खुद के शेयर्स होते हैं, जो मेरे portfolio के होते हैं, या फिर उसमें से मैंने अगर प्रॉफिट निकाला हुआ शेयर है जो मुझे बताना बाकी है वही शेयर मैं बताता हूँ। और ये शेयर के बारे में ये चीज़ है कि ये शेयर को मैंने पहले भी होल्ड कर चुका हूँ और होल्डिंग से मैंने जो कुछ प्रॉफिट लिया ये शेयर के वजह से, तो वो शेयर के बारे में मेरा बताना बाकी था, इस वजह से ये शेयर भी मैं आपके सामने ला रहा हूँ। मेरी सक्सेस मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैंने प्रॉफिट लिया है बहुत सारे कंपनीज़ में, बहुत सारे शेयर्स में, तो ये बताना भी एक फ़र्ज़ होता है, नहीं तो लोगों को क्या है कि खुद प्रॉफिट नहीं करते, दुनिया को ज्ञान बांट रहे हैं। यहाँ पर ज्ञान बांटने का नहीं, ये मेरा रिकॉर्ड के लिए भी वीडियो है। मेरे लाइफ में ये सारे शेयर जो है इन्होंने मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है और रिकॉर्ड भी रह जाएगा लाइफ टाइम के लिए, ठीक है। और ये आपके लिए नॉलेज भी हो जाएगा। तो ये दोनों काम एक साथ हो रहे, इस वजह से मैं वीडियोस बनाता हूँ। मुझे ये पता है कि ये जो शेयर है मोस्ट ऑफ लोगों को पता भी नहीं होगा, नाम भी नहीं सुना होगा, क्योंकि जो भी सुनते हो मीडिया सुनाता है आपको कि मीडिया पे ये चैनल पे ये शेयर बता रहा है, वो शेयर बता रहा है, जो बता रहे है वही आपके कान पे पड़ता है, वही यूट्यूब पे सर्च होता है और वही चा-, वही शेयर में इन्वेस्ट होता है। जो काम के शेयर है उसके बारे में कोई आपको नहीं बताता, या जो अच्छे शेयर है वो उसके बारे में कोई नहीं बताएगा। ये रिसर्च से निकलते हैं कि इसको रिसर्च किया जाता है, रिसर्च करने के बाद ये शेयर और सामने आते हैं। तो ये चैनल पे मेरे मिल जाएंगे ऐसे शेयर्स जिसमें मैंने खुद इन्वेस्ट भी करके प्रॉफिट भी लिया है। तो ये मैं बता देता हूँ कि वो कब का वीडियो है। तो ये है वो Sarda Energy Minerals का वीडियो, ठीक है। तो पहले मैं जस्ट शॉर्ट वीडियो बनाया करता था मेरे चैनल पे, ज़्यादा वीडियो नहीं डालता था। क्यों? क्योंकि उसके पीछे एक ही वजह है, क्योंकि चैनल नया था, ठीक है। चैनल नया है, आइडिया नहीं है क्या करना है, कैसे करना है। तो देखो सबसे जो पहले जो वीडियोस मैंने डाले हैं ये सितंबर से, 5 सितंबर से फुल वीडियोस आने चालू हुए। उसके पहले मैं कुछ भी मतलब शेयर्स के ऊपर तो नहीं ट्राई कर रहा था। फ़िलहाल मैं यहाँ पर शॉर्ट्स वीडियो डाल रहा था, कुछ भी हो शॉर्ट्स वीडियो से रिस्पांस देखना चाह रहा था। या ये देखो अगस्त सितंबर मतलब एक एक वीक में एक आधा शॉर्ट वीडियो डाल दिया। शॉर्ट वीडियो 15 सेकंड, 10 सेकंड, 15 सेकंड के होते हैं। तो यही चीज़ें शॉर्ट वीडियो ही दिखेंगे। एक एक हफ्ते के बाद वो शॉर्ट वीडियो एक हाथ डाल दिया। और वो हफ्ते में क्या डाल रहा था मैं कि हफ-, एक हफ्ते के अंदर जो भी प्रॉफिट होता है, यहाँ पर जो भी आपको प्रॉफिट दिखेगा ये प्रॉफिट के वीडियो है। अभी ये हफ्ते में मैंने जो डाले हुए हैं, ये हफ्ता कौन सा है, ये देखो profit booking from 26 to 30 जुलाई तक जो भी मैंने प्रॉफिट लिया, जो भी शेयर्स में मैंने बेचे उससे प्रॉफिट लिया। यहाँ पर पर्ल ग्लोबल जिस पर मैंने वीडियो बनाया, बहुत लोगों को वो शेयर का नाम भी नहीं पता रहेगा, इसलिए उन्होंने ढूंढा भी नहीं और मेरे चैनल पे लोगों ने ज़्यादा देखा भी नहीं, ठीक है। या मोस्ट ऑफ यही चीज़ होती है। Sarda Energy, इसको भी कोई जानेगा नहीं और इसको भी ज़्यादा लोग देखेंगे नहीं, ठीक है। और T C P L packaging, Pondy oxide chemical, Arman financial, Asahi Songwon, Colours Lucky ये, और dynamic product, Sun TV network, इसको तो कोई जानते रहेंगे, और सीमेक, और यहाँ पर A K capital service, N R Agarwal, ये सारे पे मैं वीडियो डालूंगा क्योंकि इस पे मैंने प्रॉफिट लिया है। जिसको देखना है वो देखेगा। मेरा काम है कि मेरे पास जो नॉलेज है कि मैंने प्रॉफिट करके देखा है। देखो यहाँ पर बताया मैंने तेईस परसेंट मैंने प्रॉफिट ले लिया। कितने दिन लगाए मैंने, सात दिन में प्रॉफिट ले लिया। अभी वो टाइम पे वो शेयर ने कमाल करके दिखाया, मैंने इन्वेस्ट किया, सात दिन के अंदर मुझे लगा अपॉर्चुनिटी और मिल गया। वो टाइम पे होता भी है। और ये कब का है ये डेट, तो ये समझ लो कि ये जुलाई में मैंने प्रॉफिट लिया, ये जुलाई के अंदर ही मैंने प्रॉफिट बुकिंग किया है, ठीक है। और मैंने ये वो शेयर को कितने पे बेच दिया, आठ सौ छः पे। तो अभी उसका भाव क्या चल रहा है ये भी हम देखेंगे, और आगे इसका क्या भविष्य है ये भी हम देखेंगे, ठीक है। तो सारी चीज़ें हम बात करेंगे, तो वीडियो एंड तक देखो ताकि आपको नॉलेज लेना है। आपको जस्ट नॉलेज, विदाउट नॉलेज आपको सिर्फ पैसा कमाना है ये इम्पॉसिबल है, क्योंकि पंद्रहवीं तक आप ग्रेजुएशन भी किए ना तो आपको तभी आपको काम लगा है। आप बिना पढ़े काम करते तो मैं मान लेता कि आप बिना पढ़े बहुत टैलेंटेड हो। पढ़ना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, तभी आप आगे बढ़ोगे, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर मेरे नॉलेज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जो भी है आपको लगे तो ये चैनल को सब्सक्राइब करना, नहीं भी सब्सक्राइब करोगे तो कहाँ मेरा नुकसान तो होने वाला नहीं, क्योंकि SHARE MARKET से तो कमाई अच्छी खासी चली रही है, ठीक है। यहाँ पर रिकॉर्ड के लिए वीडियोज़ आ रहे हैं और वो रिकॉर्ड में रखूँगा कि मेरे कितने प्रॉफिट किया, और आपको जो गलत सलत जहाँ से आपको एडवाइस मिल रही है कि ये शेयर में डालो रातों रात अमीर बनो, वहाँ से आप अमीर बन के दिखाओ, ठीक है। तो यहाँ पर अभी मैं सेकेंड यहाँ पर बता रहा हूँ कि कब मैंने ये शेयर लिया और कैसा उसमें जर्नी रही, सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको शो करने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मनी कंट्रोल पे उसके बारे में डिटेल दे देता हूँ। तो मनी कंट्रोल पे देखो Sarda Energy का ये जो शेयर है N S C B S E दोनों पर ट्रेड कर रहा है। देखो मैंने आठ सौ के भाव पे बेचा था, यहाँ पर ये देख लो जो भी आठ सौ छः के भाव पे ये निकल गया था, लेकिन तेईस परसेंट लेके, ठीक है। बट अभी ये ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ का भाव चल रहा है, इसने तेरह सौ का हाई भी मारा। मैं नहीं भी बेचता तभी भी मैं प्रॉफिट में रहता, क्योंकि शेयर तो अच्छा था, नहीं भी बेचूँ तभी भी प्रॉफिट में। क्यों? क्योंकि अच्छे शेयर चुनना इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। चॉइस अच्छा था अपना, और भी बहुत सारे शेयर्स थे, सभी को निकालना था और भी नए शेयर्स खरीदने, तो ये चीज़ें होती रहती है। और मैं स्विंग ट्रेडिंग कर रहा था, ठीक है। स्विंग ट्रेडिंग से प्रॉफिट, मेन चीज़ है कि मैं प्रॉफिटेबल होना है।
लॉस नहीं देखना है, प्रॉफिट ही कमाना है। तो प्रॉफिट के लिए ये अच्छे अच्छे शेयर्स लेके रखता था, प्रॉफिट दिखता है तो निकल जाओ, तो तेईस परसेंट का प्रॉफिट दिखा निकल गया, इसके बाद भी रखता तो अभी भी प्रॉफिट में ही रहता, तो लॉस तो नहीं होता, ठीक है। तो मेन चीज़ क्या है कि जब आपके पास अगर कोई शेयर गिरता है तब आपके पास पैसे होने चाहिए कि वो शेयर से पैसा लेने के लिए, मतलब प्रॉफिट कमाने के लिए, ठीक है। अभी ये फोर नाइन्टी सिक्स का शेयर है लोगो इसका, वहाँ से ये तेरह सौ गया, मतलब कितना गुना हो गया गिन लो, ठीक है। तो ढाई तीन गुना तो ईजीली हो गया ये शेयर। आपको क्या चाहिए? आपको यही चाहिए कि आपका शेयर जो भी है वो आपको अच्छा खासा वेल्थ बना के दे। अगर आपने ये टाइम पे इसको पकड़ा रहता, ये टाइम तक होल्ड करते, आराम से आपका एक लाख का तीन लाख बन जाता। क्या आपको और क्या चाहिए? तो ये स्वॉट एनालाइज करेंगे तो देखो स्वॉट के अंदर मेन चीज़ क्या है कि इसमें पॉजिटिव नेगेटिव क्या चीज़ है वो भी पता चल जाती है। इसमें स्ट्रेंथ पाँच है, चार वीकनेसेस है, तीन अपॉर्चुनिटी है और एक थ्रेट है। पांच स्ट्रेंथ है, इसका मतलब क्या है कि ईपीएस इसका अच्छा है, अर्निंग पर शेयर अच्छा है, ठीक है। और यहाँ पर वीकनेसेस चार है, ठीक है। और वीकनेसेस चार में बता रहे कि इसने फर्स्ट सपोर्ट तोड़ दिया। ये सपोर्ट है ना उन लोगों के लिए जो है ना ट्रेडिंग कर रहे हैं, ठीक है, ट्रेडिंग कर रहे हैं, रोज़ के रोज़ ट्रेड कर रहे हैं, आज लेना है कल बेचना है। ये सपोर्ट देखो, सपोर्ट यहाँ पे मैं नीचे भी दिखा देता हूँ आपको, तुरंत दिखा देता हूँ ताकि आपको टेंशन ही ना हो। यहाँ पर देखो ये है सपोर्ट, ये वन टू थ्री ये सारे सपोर्ट है। हाँ, अभी ये सपोर्ट क्या बता रहा है कि वो यहाँ पर देख लो, उन, उसने क्लियरली क्या बताया वही चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इन्होंने बोला कि नेगेटिव ये चीज़ है कि नेगेटिव ब्रेकडाउन फर्स्ट सपोर्ट ये जो है वो टूट रहा है, ठीक है। फर्स्ट सपोर्ट टूट रहा है मतलब अभी जो भाव चल रहा है इसका वन वन सिक्स सेवन, अभी वो फर्स्ट सपोर्ट टूटेगा, फिर सेकंड सपोर्ट टूटेगा, फिर थर्ड सपोर्ट टूटेगा, ये, ये फर्स्ट सपोर्ट है। हाँ, अभी ये टूट चुका, सेकंड भी टूटेगा, थर्ड भी टूट जाएगा, ठीक है। तो सपोर्ट कहाँ होता है ये पता होना चाहिए कि सपोर्ट नीचे साइड होता है, ठीक है। ऊपर की साइड रेजिस्टेंस होता है, ये रेजिस्टेंस ऊपर का, ऊपर के लाइन तोड़ते गया, ये रेजिस्टेंस तोड़ते गया तो शेयर और ऊपर जाएगा, ये सपोर्ट तोड़ते गया शेयर और नीचे जाएगा। तो ये सपोर्ट ट्रेडिंग के लिए, ये देखो चालीस पचास रुपये का फ़र्क रहता है, चालीस पचास रुपये ऐसे ही ये दिन में बहुत बार ऊपर नीचे होता है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं होती, ये ट्रेडिंग के लिए, ट्रेडिंग की भाषा में है, ठीक है। ट्रेड करते रहोगे तो ये सारी चीज़ें आपको काम आएगी, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर ट्रेडिंग के हिसाब से नहीं बता रहा हूँ, मतलब शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के बारे में है, लेकिन इंट्राडे वगैरह नहीं है। इंट्राडे में ही ये दिन के अंदर ये सपोर्ट इंट्राडे में ही ज़्यादा काम करते हैं। लॉन्ग टर्म में लेके तीन चार परसेंट के लिए क्या करोगे, दो तीन परसेंट के लिए क्या करना है, दो तीन परसेंट तो एक ही दिन में आ जाते हैं, ठीक है। अपॉर्चुनिटी तीन है इसके अंदर, तीन अपॉर्चुनिटी मतलब इसका जो पी है, ठीक है, तीन और पाँच साल के मुकाबले सस्ता आ रहा है। देखो इतना सस्ता इसका पी है, सस्ते में आ रहा है ये फाइव पॉइंट सेवन सिक्स का इसका पी है। और इसका थ्रेट देखो यहाँ पर डी ग्रोथ इन रेवेन्यू बता रहा है, रेवेन्यू में डी ग्रोथ है इसमें, ठीक है। और इसमें इसका ओवरव्यू देख लो, मार्केट कैपिटल इसका चार हज़ार दो सौ सात का है और ये बीस दिन का इसका एवरेज जो है चालीस का आ रहा है। डिविडेंड दे रही है कंपनी, डिविडेंड देने वाली कंपनी अच्छी होती है। मैंने एक बार बता दिया था कि एक कंपनी पे कि डिविडेंड जो प्रॉफिट करती है वही कंपनी डिविडेंड देती है। तो एक बंदा कमेंट करके बोलता है कि ऐसा मत बोला करो, आप पहला स्टडी कर लो, डिविडेंड कंपनी जो प्रॉफिट करती है वही नहीं देती, दूसरी भी कंपनियां देती है। अरे भाई, लॉस करने वाली कंपनी क्यों देगी आपको प्रॉफिट? डिविडेंड का मतलब पहले समझ लो। आठ साल के ऐसे ही हम लोग ये फालतू का टाइम वेस्ट नहीं कर रहे थे और प्रॉफिट ऐसे ही नहीं होता है। तो पहले आप स्टडी कर लो, आप मेरे चैनल पे आओ, मैं आपके चैनल पे आके ये चीज़ें नहीं कर रहा हूँ। तो नॉलेज आपको दुनिया भर का है, तो एक चैनल ओपन कर लो और वहाँ से आपको दुनिया भर का जो भी नॉलेज है लोगों को बांटो, वही चीज़ काम आएगी, ठीक है। यहाँ पर ये झूठे प्रॉफिट नहीं दिखाए जाते और झूठे मोटी चीज़ें नहीं बताई जाती। जो कुछ है यहाँ पर अभी भी मैं जो भी शेयर बता रहा हूँ उसमें प्रॉफिट करके दिखा भी रहा हूँ। ऐसा नहीं कि मैं जो बता रहा हूँ उसको मैं भूल जा रहा हूँ। सारी चीज़ें मैं खुद खरीद रहा हूँ और ख़ुद प्रॉफिट कर रहा हूँ, और जिसमें मैंने ख़रीदे हुए वही चीज़ें मैं बता रहा हूँ, कोई गलत सलत चीज़ें नहीं बता रहा। आठ साल ऐसे ही कोई भी नहीं कर पाता है, ठीक है। और कर ले रहा है तो उनको सल्यूट है, क्योंकि वो वही कामयाब है और वो आपके जैसे फालतू बातें नहीं बताते बैठते कि ये सही है या ये रॉन्ग है। नॉलेज यहाँ पर हम बांटने का काम कर रहे हैं, इसके पीछे मेहनत जाती है, इसके पीछे टाइम जाता है, ठीक है। तो हम हमारा टाइम दे रहे हैं, आपको पाँच मिनट का देखने के लिए टाइम नहीं रहता है, लेकिन हमको दो तीन घंटा निकालना पड़ता है आपको एक वीडियो लाने के लिए, ठीक है। तो मेन चीज़ ये है कि नॉलेज जो दे रहा है कम से कम उस पर थोड़ा सोचो कि ये सही बात है या नहीं है, ठीक है। फ़िलहाल यहाँ पर मैंने बताया है कि चलो डिविडेंड वही कंपनियाँ देती है जो प्रॉफिट करती है। ये कंपनी प्रॉफिट कर रही है तभी आपके साथ डिविडेंड बांटेगी, प्रॉफिट नहीं करेगी तो आपको क्यों बांटेगी? वो खुद का घाटा सोच के छोड़ के आपको फ़ायदा देगी क्या? मेन चीज़ ये है। और सभी प्रॉफिट करने वाली देती है कि ये सवाल है, तो सभी प्रॉफिट करने वाली उनका ये है, लुकआउट है। अगर प्रॉफिट कर रही है, कंटिन्यू प्रॉफिट करती है कंपनी, कंपनी सोचती है कि हम हमारा शेयर जो भी है डिविडेंड वो सभी के साथ शेयर करें, हमारे होल्डर्स, इक्विटी होल्डर्स जो है उनके साथ शेयर करें तो शेयर करेगी, नहीं करना है तो नहीं करेगी। लेकिन जो इक्विटी होल्डर्स जो होते हैं उसके अंदर प्रमोटर्स भी होते हैं, उनका भी ये बेनिफिट होता है, खुद के भी जेब में उनके पैसे जाते हैं, क्योंकि आपसे ज़्यादा तो उनके पास होल्डिंग रहती है, इस वजह से वो डिविडेंड डिक्लेयर करते हैं, ठीक है। तो डिविडेंड डिक्लेयर करने से कंपनी का भी फ़ायदा होता है और उसके शेयर होल्डर्स का भी फ़ायदा होता है। तो यहाँ पर ज़्यादा दिमाग मत लगाओ जो बताया जा रहा है, क्योंकि ऑलरेडी आप तो चैनल पे जस्ट आते हो और जाते हो, सब्सक्राइब तो नहीं करते हो। लेकिन मेन चीज़ है, मैं मेरा नॉलेज बताने का काम कर रहा हूँ, ठीक है। जो नॉलेज है फ्री का नॉलेज है, ऐसा नहीं कि मैं सेमिनार रख रहा हूँ, ये रख रहा हूँ, वो रख रहा हूँ, चाहे मैं आ, कितना भी यहाँ पे कमा लूँ, क्योंकि SHARE MARKET में पैसा मिल रहा है तो सेमिनार रखना क्यों है? इंपॉर्टेंट ये है कि SHARE MARKET ही दे रहा है या तो कमाना, दूसरा चीज़ें से कमाना क्यों, ठीक है।
तो मेन चीज़ ये है। और यूट्यूब की रही बात, तो यूट्यूब को आपको पता है कि अगर मसाला भर के बताओ तो ही यूट्यूब पे ज़्यादा व्यू आएंगे। अगर मैं रियलिटी अभी ये चैनल पे ये ये व्यू ये शेयर पे मुझे पता है कि ये शेयर लोगों को पता नहीं, अभी भी सर्च मारो तो ये शेयर को ज़्यादा लोगों के व्यू नहीं रहेंगे, फिर भी मैं ये शेयर बता रहा हूँ, व्यू के लिए नहीं बता रहा हूँ ना, नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। ये इंपॉर्टेंट है, नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। मेरे शेयर मुझे पता है कि ये शेयर कोई जानता नहीं, ये शेयर सारे शेयर्स को कोई जानता नहीं रहेगा, लेकिन फिर भी मैं ये चैनल पर आपको जस्ट नॉलेज बांट रहा हूँ। मुझे व्यू चाहिए रहता तो मैं बड़ी बड़ी कंपनियां कौन से चैनल को या कौन से शेयर को ज़्यादा व्यू है वो शेयर बताओ, बढ़ा चढ़ा के बताओ, ये करूँ वो करूँ, वैसा तो नहीं दिमाग लगा रहा हूँ ना। मेन चीज़ है कि रियलिटी, और रियलिटी लोगों को पसंद नहीं आती, ठीक है। सच बातें लोगों को पसंद नहीं आती। झूठ झूठ फैलाओ, झूठ जितना बोलना है, अरे नहीं तो न्यूज़ चैनल नहीं तो बर्बाद हो जाते अगर वो सच की बात ज़्यादा ही करते तो। झूठ ही ज़्यादा चलता है। इस वजह से देखो मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं, मैं जो हूँ मैं वो आपके सामने आ रहा हूँ, ठीक है। मुझे जो पसंद है वो चीज़ कर रहा हूँ, मुझे ना ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के ये चीज़ें करके पसंद नहीं है, ठीक है। तो फ़िलहाल मुझे जो लगता है कि यार कंपनी डिविडेंड इसलिए दे रही है, नॉलेज है बाबा, Experience है, अकाउंटिंग का Experience है, मेरे को ऐसा नहीं कि नॉर्मली जस्ट मैं आपके सामने आ रहा हूँ, अच्छा खासा जॉब भी की जॉब का Experience है। मैं मेरा कभी आप साइट पे जाओ, वेबसाइट पे जाओ, वेबसाइट पे कौन से कौन से काम करता हूँ वो भी मैंने डाला है कि आपके जैसा फालतू का मतलब जो भी है कमेंट डालते हैं वो तो मुझे लगते निकम्मे लोग रहते, क्योंकि उनको क्या रहता है कि थोड़ा बहुत पाँच सौ रुपया हो, हज़ार रुपया हो, उसके बाद उनको लगता है हज़ार रुपये का मैं लाख रुपया बना दूँ। वो आपके लिए है हज़ार रुपये का ज़ीरो बनाने वाली स्कीम बहुत सारे, आप लाख रुपए लेके आओगे वो भी ज़ीरो बना देंगे। ऐसे बहुत सारे मार्केट में स्कीम होती है, आप वही चीज़ करते रहो क्योंकि यहाँ पर सही नॉलेज बांट रहा है। और यहाँ पर लोगों को ये भी लगता रहेगा एक महीना, दो महीना, तीन महीना, यहाँ पे वॉरेन बफेट एक साल के अंदर बीस परसेंट निकालते हैं, उनसे कंपेयर कर रहे हो, और यहाँ पर आपको दिन में चाहिए बीस परसेंट, ठीक है। तो कब आप वेल्थ बनाओगे? मेन चीज़ है कि सही टाइम पे सही वेल्थ बनाना है तो उसके लिए सब्र करना पड़ेगा, और हम तो सब्र करके ही पैसा कमा रहे हैं। हमारे जो आइडल है वो बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर है वही है, राकेश झुनझुनवाला भी सत्रह अठारह परसेंट का ही एनुअल रिटर्न निकालते हैं। तो ऐसे बड़े लोग को हम लोग आइडल मानते और वो जो दिन के निकाल रहे बीस टक्का तीस टक्का उनको नहीं मानते, क्योंकि वो आज कमा रहे कल नहीं कमाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है, तो कहीं ना कहीं जाके उनका धंधा तो चौपट होने वाला ही है। चलो जो जो टैलेंटेड है, क्योंकि कितने भी बड़े ट्रेडर्स का मैंने देखा है, यहाँ तो इंडिया के ट्रेडर अपने आप को ज़्यादा ये समझते हैं, लेकिन फॉरेन में भी वैसे ट्रेडर हो रह चुके हैं, ठीक है, अमेरिका में भी रह चुके हैं, उनका भी जो हाल हुआ है ना, आप पहले स्टडी कर लो फिर उसके बाद, क्योंकि मैंने मेरे बहुत सारे वीडियोस में भी क्लियरली बताया है तो किस तरीके की उनकी हालत हो जाती है, बाद में वो पूरे ज़ीरो हो जाते हैं, कोई कोई तो सुसाइड कर लेता है ट्रेडिंग के चक्कर में, ठीक है।
तो हमको वो चीज़ें नहीं करनी है। मेन चीज़ें क्या करना है कि इन्वेस्टमेंट से थोड़ा थोड़ा करके पैसा कमाए, बीस बीस परसेंट तीस तीस परसेंट भी हो गया, बहुत काफ़ी है, उससे ज़्यादा आपको उम्मीद नहीं रखनी है। तो फिलहाल यही सिखा रहा हूँ। और डिविडेंड मिल रहा है, देखो कंपनी आपका इन्वेस्टमेंट लाखों का है तो आपको इतना तो मिल जाएगा ना। एक लाख शेयर है किसी कंपनी के या हज़ार शेयर है तो ये देखो पंद्रह हज़ार एक्स्ट्रा आपको मिल जाएगा, ये दो बार दिया, ठीक है, पंद्रह हज़ार आराम से आपको मिल जाएगा। ऐसे ही जितनी क्वांटिटीज़ लेकर रहोगे फ्री का डिविडेंड मिलता है। चलो ये कंपनी डिविडेंड कम दे रही है, बट कई कई कंपनियां ज़्यादा भी डिविडेंड दे रही है, ठीक है, डिविडेंड कम दे रही है बट आपको रिटर्न्स भी तो दे रही है, रिटर्न्स देना भी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर देख लो पाँच साल के चार्ट के हिसाब से देखेंगे तो पाँच साल में कंपनी का चार्ट देखो किस तरीके का मूवमेंट दे रहा है। तो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है कंपनी एक मई दो हज़ार सत्रह से पंद्रह जनवरी दो हज़ार अठारह, और वहाँ से ये डाउन आया तो ये बन गया नाइन्टी एट, नाइन्टी एट से फिर ये हाई। तो ये भी होता है मार्केट में, अगर कोई बोलता है कि यार आपने बोला था हमने ले लिया, या आपका चैनल का देख के हमने ले लिया, यहाँ पे ले लिया, यहाँ पे गिर गया, अरे गिरेगा, SHARE MARKET है, गिरेगा, कुछ भी बैड न्यूज़ आएगी, फिर यहाँ पे बढ़ा भी तो ये कौन देखेगा, इतना पेशेंस रखते तो ये बढ़ जाता है। तो ये SHARE MARKET में होता है। लेकिन लोगों को क्या है कि हम मैंने ख़रीदा है मतलब मार्केट मेरे ही हिसाब से चलना चाहिए। अरे अमेरिका का मार्केट आपके हिसाब से नहीं चलता, किसी के हिसाब से नहीं चलता, यहाँ का इंडिया का मार्केट क्यों चलेगा कि एप्पल के शेयर गिर जाते, टेस्ला के शेयर गिर जाते, सभी। अभी नेटफ्लिक्स का शेयर कितना पचास परसेंट एक महीने के अंदर पचास परसेंट गिर गया है, वो देख लो। तो क्या आपके हिसाब से चलते क्या सब मार्केट? नहीं चलते। तो मार्केट है ना अपने मर्जी से चलता है, आपका और मेरा सुनता नहीं है। अगर मैं बोलूँगा कि नहीं मैं नेटफ्लिक्स के शेयर लेके मैंने लिए हैं शेयर्स, तो नेटफ्लिक्स यूएस के शेयर में भी मैं ट्रेडिंग करता हूँ, तो बहुत सारे ऐसी चीज़ें होती है कि आपके हाथ में नहीं होती है, कभी भी कुछ होता है। लेकिन आज भी मैं नेटफ्लिक्स के फिर से लेता हूँ क्योंकि आगे मेरे को भरोसा है कि और वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो सभी शेयर का अच्छा खासा एक्सपीरियंस होने के बाद ही आपके सामने ला रहा हूँ, मेरे को कोई शौक नहीं है कि आपको कुछ ये चीज़ें बताने का। मेन चीज़ है कि सही चीज़ों से आपको सही राह पे लाना, क्योंकि लोग सही नहीं बता रहे। मैंने देखा है कि सबको है ना, सब चैनल पे है ना बढ़ा चढ़ा के बता रहे, बढ़ा चढ़ा के बता रहे। पाँच रुपये मराठी में भी लोग बताते penny stock है, इतना बना देगा उतना बना देगा, ये है मल्टी बैगर स्टॉक, ये इसमें लगा दो सब भूल के, ये वो दुनिया भर का सब लोग वो बड़ा चढ़ा के बता रहे और सब लोग है ना लालच लालच लालची बना रहे लोगों को। और लोग आ रहे लालच में बहुत पैसा लगा रहे। मेरे बहुत जो व्यूअर है उन्होंने भी आए कमेंट के, उन्होंने भी किसी किसी शेयर में कितना आठ आठ लाख दस दस लाख रुपए डाल के रखा एक शेयर में। अरे भाई हमने तो उस आठ आठ दस दस लाख के लिए तो दस बीस शेयर चुन करके चुन के रखे हैं, आपने तो एक ही शेयर में उतना डाल दिया। हम तो इतना नहीं डाल सकते, हमारे में तो इतनी डेयरिंग नहीं है कि एक ही शेयर के पीछे इतना डाल दो, क्योंकि भविष्य का भरोसा नहीं। येस बैंक जैसी बैंक नीचे आ जाती है, कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है, जेट एयरवेज जैसा शेयर कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है। तो ये मार्केट है, हमने बहुत सारे देखे, एक्सपीरियंस है, इस वजह से एक एक शेयर पे कभी कॉन्फिडेंस नहीं होता, ठीक है। और यहाँ पर मैक्स की बात करेंगे तो देखो ये 152 से मतलब लगभग ये 2010 से चल रहा है, तो 10-12 साल में इसने 152 से ये रेंज में देखो कितना सा सब्र कराना पड़ता है, ठीक है, शेयर कितना सब्र कराता है। फिर यहाँ पर आया साढ़े चार सौ, छः सौ का भाव यहाँ पर नज़र आया था, ये देखो, फिर डेढ़ सौ से फिर यहाँ पर डाउन आया, ठीक है, फिर यहाँ पर डाउन आया, फिर लोगों को 112 का दिखा, मतलब साढ़े छः सौ से 112 हो गया। ये SHARE MARKET है, आपको थोड़ी बोल के आएगा कि मैं अभी नीचे जा रहा हूँ, चल अभी निकल। तो मेन चीज़ है कि SHARE MARKET अपने हिसाब से चाल चलेगा, आपको आपके हिसाब से पेशेंस रखना है या आपको स्ट्रेटजी आपके पास रखनी है। तो ये चैनल पे मैं वही चीज़ें बताता हूँ कि मेरे पास वो शेयर है तो मैं उसको किस तरीके से हैंडल करता हूँ। तो सभी जो शेयर अभी मैंने बताए हुए स्टॉक टॉक में है वो आप देख सकते हो, ठीक है। अभी ये तीन महीने से ये शेयर प्रॉफिट दे रहा है, तीन महीना वाई टी डी, बाकी तो ये एक हफ्ता और एक महीने में तो लॉस दिखा है। तो तीन महीने वाले को प्रॉफिट दिया वाई टी डी यानी जनवरी से अभी तक वाले को प्रॉफिट दिया पैंतालीस परसेंट, एक साल वाले को नाइन्टी एट परसेंट का दिया, तीन साल वाले को तीन सौ पच्चीस परसेंट का रिटर्न दिया इसने, ठीक है। Sunil Singhania raises stake in बारह stock, reduce holding in nine companies, तो इसके अंदर इसका नाम होगा, ठीक है। सुनील सिंघानिया बड़े इन्वेस्टर हैं, ठीक है। तो ऐसे ही स्टॉक होते हैं उनके पास जो आपने कभी सुने नहीं रहेंगे, किसी ने नहीं सुनेगा। कभी portfolio देखो बड़े बड़े इन्वेस्टर का, सभी का लाऊंगा जो आपने कभी ज़िंदगी में नाम नहीं सुने रहेंगे। सिर्फ आपको किसका दिखता है जो मीडिया पे जो बताते हैं ये खरीद लो वो खरीद लो, मीडिया आपको ऐसी चीज़ें नहीं बताएगा। अच्छे अच्छे स्टॉक है ये खरीद लो इसमें अच्छा बेनिफिट होगा, वो नहीं बताएगा। झूठे चीज़ें जल्दी ज़्यादा चल जाती है, ठीक है, नहीं तो उनकी कमाई कैसी होगी, आपको वेल्दी बना के थोड़ी उनका कमाई होने वाला है, ठीक है। तो ये रेवेन्यू है कंपनी का, रेवेन्यू देख लो चौदह सौ करोड़ का कर रही थी, फिर दो हज़ार एक सौ तिहत्तर करोड़, फिर यहाँ पर दो हज़ार तीन सौ तेईस करोड़, फिर दो हज़ार करोड़, फिर दो हज़ार एक सौ अट्ठानवे करोड़। तो देखो कंटिन्यूसली एक ही रेंज में चल रहा है, ठीक है, लेकिन रेवेन्यू कर रहा है इंपॉर्टेंट है, बट प्रॉफिट देखो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, प्रॉफिट ज़बरदस्त बढ़ा है दो हज़ार इक्कीस में, तो कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी बहुत अच्छी है। शेयर होल्डिंग की बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रमोटर के पास है, ये हमने उसके प्रोफाइल में ही देख लिया कि सबसे ज़्यादा होल्डिंग प्रमोटर के पास है। प्रमोटर के पास होल्डिंग है मतलब कंपनी पे सबसे ज़्यादा भरोसा है कंपनी के ऑनर्स को कि कंपनी को वो शेयर छोड़ नहीं रहे, ठीक है। तो ये चीज़ अच्छी भी होती है, बहुत अच्छी भी होती है, ठीक है। और यहाँ पर पब्लिक ने भी देखो अच्छा खासा ले लिया है, जितने पब्लिक को पता होगा उन्होंने ले लिया, ठीक है। और बाकी देखो तेईस परसेंट, साढ़े तेईस परसेंट लोगों के पास है, पब्लिक के पास है, और दो टक्का डी I S के पास है। डी I S यानी इंडिया के जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं उनके पास है।
और एफ I S ये फॉरेन के इन्वेस्टर सभी ने ले लिया, लगभग पौने दो टका लिया है। और एफ I S का कौन है? एफ I S mutual fund का नहीं है, डी I S बड़े वाले इन्वेस्टर है, म्यूचुअल फंड रहता तो यहाँ पर बताता। और एफ I S जो है वो फोर्टी नाइन एफ I S है, लगभग उनचास एफ I S ने इसमें पैसा लगाया है, तो भरोसा है कंपनी पे, ठीक है। तो फिलहाल ये सारी चीज़ें मैंने बता दी है कि कंपनी के बारे में और कंपनी का प्रोफाइल, बाकी सारी चीज़ें सब अच्छा ही इसमें नज़र आ रहा है। Sarda Energy and Minerals ऐसे शेयर्स लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत अच्छे होते हैं, बिजनेस कंपनी का अच्छा होता है और प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी होने से सारी चीज़ें इसमें अच्छी है। लेकिन फिर भी क्या चीज़ मेन होती है कि इसका प्रॉफिटेबिलिटी, मैं फंडामेंटल को ज़्यादा इंपॉर्टेंट देता हूँ क्योंकि टेक्निकली वो ज़्यादा चीज़ें देखने से वो आपको पूरा रीज़न नहीं पता चलता कि क्यों गिर रहा है। यहाँ पर फंडामेंटल देखो तो फंडामेंटल से पता चलेगा कि कंपनी का बिजनेस क्यों ख़राब हुआ है, क्या चीज़ है क्या नहीं है, सारी चीज़ें आपको पता चल सकती है, ठीक है। और मेन चीज़ यही है, तो वो चीज़ें देखो और वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो। नहीं सब्सक्राइब करते हो तो कोई ज़बरदस्ती होती नहीं है, बट अच्छा लगा तो कर देना, ठीक है। और लाइक भी कर देना, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, लेकिन लाइक अच्छा लगेगा तो लाइक भी किया करो, कमेंट भी किया करो। कमेंट क्यों करना है? क्योंकि कमेंट से ये चीज़ होती है कि आप कुछ अच्छा बताओगे तो लोगों को भी लगेगा कि ये सच में अच्छा है, ठीक है। कमेंट ज़्यादा लोग कमेंट पहला पढ़ने आते कि सही है क्या नहीं, नहीं तो फालतू कमेंट भी लोग डालते हैं कि यार ऐसा है वैसा है, दुनिया का नॉलेज एक साल जस्ट अकाउंट खोल लेते हैं, डीमैट अकाउंट खोल लेते हैं, उनको नॉलेज आ जाता है। और जो ज़्यादा का एक्सपीरियंस है, जो प्रॉफिट करते बंदे, उन पे सवाल उठाते हैं। आजकल तो लोग डायरेक्टर भी बन जाते हैं, मूवीज़, वो मूवीज़ ऐसी होनी चाहिए वैसी होनी चाहिए वैसा वो टाइप का वीडियो को भी वो लोग बोलते हैं ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए। हर एक का अपना अपना ये है। हम हमारी मेहनत कर रहे हैं, हम हमारा आपको नॉलेज शेयर करें फ्री का। यहाँ पर लोग कोर्सेज करा रहे हैं कि सीख लो सीख लो, SHARE MARKET सीख लो, हम सिखा रहे हैं SHARE MARKET सीख लो, सिखा सिखा के पैसा कमा रहे। SHARE MARKET तो उनको कुछ दे नहीं रहे, लगभग थोड़ा बहुत देता रहेगा, दो तीन लाख रुपए, चार लाख रुपए, करोड़ों रुपए तो वो लोग जस्ट आपको सिखा के ही कमा रहे हैं, ठीक है। तो आपकी मर्ज़ी है, आपको जो करना है करो, क्योंकि आपका पैसा है। यहाँ पर ये शेयर ने तो मुझे प्रॉफिट दिया है, ये मैंने बता दिया, और ये शेयर कैसा है और ये मेरे रिकॉर्ड के लिए रहेगा। बाकी आपकी मर्ज़ी, आपको अच्छा लगे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.